Welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे डिजास्टर के बारे में कि एक्चुअल में डिजास्टर क्या होता है, डिजास्टर के क्या-क्या कॉजेज़ होते हैं और डिजास्टर कितने टाइप्स का होता है, क्या-क्या इसके एग्जाम्पल्स होते हैं, ये सारा कुछ आज की इस वीडियो में बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों यहाँ पर जो डिजास्टर है ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले हम समझते हैं कि एक्चुअल में डिजास्टर क्या होता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो डिजास्टर है ये क्या है, a disaster can be defined as a serious disruption that causes damage, ecological disruption, loss of human life और deterioration of health and health services. तो यहाँ पर जो डिजास्टर है ये क्या है, एक सीरियस डिसरप्शन होता है। जो डिजास्टर होता है इसमें क्या होता है, सीरियस डिसरप्शन होता है। सीरियस डिसरप्शन का मतलब कह सकते हैं सीरियस इंटरप्शन होता है, या फिर कह सकते हैं सीरियस ब्रेकडाउन होता है। ओके, तो डिजास्टर में क्या होता है, सीरियस ब्रेकडाउन, सीरियस इंटरप्शन होता है। और जो डिजास्टर है ये कॉज करता है damage, ecological disruption, loss of human life, ठीक है, deterioration of health and health services. तो यहाँ पर जो डिजास्टर होता है ये डैमेज कॉज करता है, बहुत सारा डैमेज कॉज करता है और इकोलॉजिकल डिसरप्शन कॉज करता है। ठीक है, इकोलॉजिकल डिसरप्शन का मतलब जो हमारा इन्वायरमेंट होता है उसको डिसरप्ट कर देता है, इंटरप्ट कर देता है। ठीक है, और लॉस ऑफ ह्यूमन लाइफ देखने को मिलती है, मतलब बहुत सारे लोगों की डेथ भी देखने को मिलती है डिजास्टर में। और डिटोरिएशन ऑफ हेल्थ, मतलब जो हेल्थ होती है वो बिगड़ जाती है। ठीक है, हेल्थ जो होती है वॉर्स हो जाती है। इसके साथ साथ जो हेल्थ सर्विसेज होती हैं वो भी गड़बड़ हो जाती हैं। ठीक है, तो हेल्थ सर्विसेज भी वॉर्स देखने को मिलती हैं, तो हम लोग इसको बोलते हैं डिजास्टर। ओके दोस्तों, यहाँ पर जो डिजास्टर है इसके कुछ मेन फीचर्स हैं, जैसे कि फर्स्ट है अनप्रेडिक्टेबिलिटी। जो डिजास्टर होता है ये अनप्रेडिक्ट अनप्रेडिक्टेबल होता है, मतलब इसका कोई भी फिक्स टाइम नहीं होता है, ये कभी भी आ सकता है। तो जो डिजास्टर है इसको प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, इसके टाइमिंग को प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, तो ये अनप्रेड अनप्रेडिक्टेबल होता है। ठीक है, अनफैमिलियरिटी होता है और स्पीड होता है। ठीक है, डिजास्टर होता है वो स्पीड में होता है और अर्जेंसी होती है डिजास्टर के कंडीशन में, और अनसर्टेनिटी होती है, मतलब इसका कोई टाइम फिक्स नहीं होता है। ठीक है, और थ्रिएट होता है, मतलब इसमें जो है जानलेवा भी हो सकता है, पेशेंट जो भी विक्टिम्स हैं, जो डिजास्टर विक्टिम्स हैं, उनकी डेथ भी हो सकती है। ओके, तो इसके कुछ मेन जो है फीचर्स भी होते हैं डिजास्टर के। तो I hope आप लोग डिजास्टर समझ गए होंगे। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कॉजेज़ और टाइप्स की कि भाई जो डिजास्टर है इसके क्या-क्या कॉजेज़ होते हैं और ये कितने टाइप्स का होता है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट है वो है आपका नेचुरल डिजास्टर। जो डिजास्टर होते हैं दो टाइप के होते हैं, फर्स्ट है नेचुरल डिजास्टर और सेकंड होता है ह्यूमन मेड डिजास्टर, ठीक है, या फिर ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर। तो हम यहाँ पर सबसे पहले समझेंगे नेचुरल डिजास्टर के बारे में कि भाई नेचुरल डिजास्टर क्या होता है और कितने टाइप्स का होता है। तो यहाँ पर जो आपका नेचुरल डिजास्टर है ये भी जो है एक टाइप का डिजास्टर है जो नेचर के द्वारा कॉज होता है, ठीक है। जो नेचर में एक्टिविटी होती है उसके द्वारा जो डिजास्टर कॉज होता है उसको नेचुरल डिजास्टर बोलते हैं। तो जो नेचुरल डिजास्टर होता है इसमें भी सीरियस डिसरप्शन देखने को मिलता है, ठीक है, मतलब सीरियस इंटरप्शन देखने को मिलता है, सीरियस डैमेज देखने को मिलता है। तो जो नेचुरल डिजास्टर है ये ट्रिगर्ड होता है नेचुरल हजार्ड्स के द्वारा। कई सारे नेचुरल हजार्ड्स होते हैं जैसे कि फ्लड है, लैंडस्लाइड्स है, ठीक है। तो कई सारे नेचुरल हजार्ड्स होते हैं जिनसे और जिसके कारण नेचुरल डिजास्टर्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर जो नेचुरल डिजास्टर हो, होते हैं ये ह्यूमन और मटेरियल और इकोनॉमिक और इन्वायरमेंटल लॉसेस कॉज करते हैं, ठीक है। तो नेचुरल डिजास्टर में बहुत सारे ह्यूमन ह्यूमन की लाइफ लॉस देखने को मिलती है, ठीक है, मटेरियल और इकोनॉमिकली और इन्वायरमेंटल का लॉस होता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो नेचुरल डिजास्टर होते हैं कई सारे टाइप्स के होते हैं, ठीक है, कई आ, कई इसके एग्जाम्पल हैं। तो यहाँ पर जो फर्स्ट है वो है आपका हाइड्रोलॉजिकल हाइड्रोमीटरलॉजिकल डिजास्टर। जो फर्स्ट है वो है हाइड्रोमीटरलॉजिकल डिजास्टर। तो हाइड्रोमीटरलॉजिकल का मतलब यहाँ पर यह है कि हाइड्रोलॉजिकल, हाइड्रोलॉजिकल का मतलब यहाँ पर लिक्विड से रिलेटेड है, ठीक है, वाटर से रिलेटेड हो सकते हैं। तो जो वाटर से रिलेटेड डिजास्टर हैं उनको हाइड्रोमीटरलॉजिकल डिजास्टर बोलते हैं। तो यहाँ पर कई सारे हाइड्रोमीटरलॉजिकल डिजास्टर हैं। जो फर्स्ट है वो है साइक्लोन्स, ठीक है, जो साइक्लोन्स होता है इसको हिंदी में बोलते हैं चक्रवात। नेक्स्ट जो है वो है टाइफोन्स, ठीक है, और हरिकेन्स, ठीक है, स्टॉर्म्स, ये भी जो है एक टाइप के डिजास्टर्स होते हैं या कह सकते हैं कि तूफान होते हैं। नेक्स्ट जो है वो है हेलिस्ट्रॉम्स। हेलिस्ट्रॉम्स का मतलब होता है ओले पड़ना, ठीक है, या फिर बर्फ़बारी कह सकते हैं। स्नो स्टॉर्म्स का मतलब होता है बर्फ़ की बारी होना, ठीक है। कोल्ड स्लैब्स का मतलब होता है कि शीतलहर हवाएँ जो चलती हैं उनको बोलते हैं कोल्ड स्लैब्स, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हीट वेव्स, हीट वेव्स मतलब जो गर्मियों में जो लू चलती है उसको हीट वेव्स बोलते हैं, या फिर ड्राउट्स, ठीक है, ड्राउट्स का मतलब सूखा पड़ जाना। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं हाइड्रोमीटरोलॉजिकल डिजास्टर के। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो डिजास्टर है वो है आपका जियोग्राफिकल डिजास्टर। जो जियोग्राफिकल डिजास्टर है ये भी एक नेचुरल डिजास्टर होता है। तो यहाँ पर जो जियोग्राफिकल डिजास्टर है इसके कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि अर्थक्वेक है जिसको भूकंप बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, सुनामी है आपका, और आपका है वॉल्केनिक एक्टिविटी, ठीक है। वॉल्केनिक एक्टिविटी का मतलब जो ज्वालामुखी एक्टिविटी होती है। नेक्स्ट यहाँ पर मास मूवमेंट लैंडस्लाइड्स, ठीक है, सरफेस कोलैप्स और जियोग्राफिकल फॉल्ट एक्टिविटीज़। तो ये कुछ जियोग्राफिकल डिजास्टर हैं। जियोग्राफिकल का मतलब अर्थ से रिलेटेड है, ठीक है, अर्थ से रिलेटेड और एक पार्टिकुलर एरिया में देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो डिजास्टर है वो है आपका बायोलॉजिकल डिजास्टर। तो यहाँ पर जो बायोलॉजिकल डिजास्टर होते हैं, बायोलॉजिकल डिजास्टर में क्या होता है कि exposure to pathogenic micro organism. जो बायोलॉजिकल डिजास्टर होते हैं इसमें कई सारे पैथोजेंस का एक्सपोजर होता है, ठीक, कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म का एक्सपोजर इंक्लूड होता है, ठीक है, या फिर टॉक्सिन्स हो सकते हैं या फिर बायो एक्टिव सब्सटेंस हो सकते हैं। ओके, अगर बायोलॉजिकल डिजास्टर्स के एग्जांपल्स की बात करें तो जैसे कि आउटब्रेक ऑफ एपिडेमिक डिजीज़, ठीक है, एपिडेमिक डिजीज़ का मतलब जो कंट्री कंट्री लेवल पर जो डिजीज़ेस होती हैं, तो कोई भी जो है एपिडेमिक डिजीज़ का आउटब्रेक हो सकता है, ठीक है। प्लांट और एनिमल एनिमल कंटाजीनस डिजीज़ेस कई सारी होती हैं, और एक्सटेंसिव इन्फेस्टेशन, एक्सटेंसिव इन्फेस्टेशन का मतलब अगर लार्ज लार्ज अमाउंट में अगर इंसेक्ट हैं, ठीक है, या फिर रेट्स हैं, तब जो है ये भी डिजास्टर कॉज कर सकते हैं। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं बायोलॉजिकल डिजास्टर के। तो यहाँ पर जो बायोलॉजिकल डिजास्टर हैं इनमें पैथोजेनिक या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक्सपोजर देखने को मिलता है, या फिर कह सकते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं या फिर जो पैथोजेंस होते हैं, टॉक्सिन्स होते हैं, ये बायोलॉजिकल डिजास्टर को कॉज करते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं हम सेकंड जो है वो है ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर, ठीक है। ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर का मतलब ये जो ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर जो होते हैं ये ह्यूमन के एक्टिविटी के कारण देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर जो ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर हैं इसमें भी सीरियस डिसरप्शन देखने को मिलता है, सीरियस इंटरप्शन देखने को मिलता है। ये जो ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर हैं ये triggered by human induced hazard and hazards, ठीक है। जो ह्यूमन इंड्यूस्ड हजार्ड्स होते हैं उनके द्वारा ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर देखने को मिलते हैं। जो ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर्स होते हैं ये कॉज करते हैं ह्यूमन मटेरियल, ठीक है, और इकोनॉमिक और इन्वायरमेंटल लॉस कॉज करते हैं। ओके, तो ये जो ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर हैं ये भी कई टाइप के होते हैं। जो फर्स्ट है वो है टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर। अब यहाँ पर बात करते हैं कि भाई टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर, टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर का मतलब जो टेक्नोलॉजिकल इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स होते हैं, ठीक है, कई सारी टेक्नोलॉजीज़ होती हैं, ठीक है, कई सारी इंडस्ट्रीज़ होती हैं, वहाँ पर जो एक्सीडेंट्स होते हैं उनको टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर के अंदर रखा जाता है, ठीक है। कई सारी इंडस्ट्रीज़ होती हैं जहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर फेलियर की वजह से हो सकता है कोई डिजास्टर, या फिर कई सारी सर्टेन ह्यूमन एक्टिविटीज़ होती हैं उनके कारण जो है टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर है ये भी, ये भी जो है लॉस ऑफ ह्यूमन लाइफ इसमें देखने को मिलती है, इंजरी देखने को मिलती है और प्रॉपर्टी डैमेज देखने को मिलती है। इसके भी कई सारे एग्जाम्पल्स हैं टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर में, जैसे कि इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन देखने को मिलता है, ठीक है, और न्यूक्लियर रिलीज़, न्यूक्लियर रिलीज़ का मतलब कोई ऑटम, कोई बम, ठीक है, न्यूक्लियर एनर्जी जो होती है ये भी डिजास्टर को कॉज करती है, इसके, इसके कारण भी डिजास्टर देखने को मिलता है। या फिर रेडियो एक्टिव सबस्टांस कोई है उसकी वजह से डिजास्टर देखने को मिल सकता है, ठीक है, कोई टॉक्सिक वेस्ट है, ठीक है, या फिर डैम्प फेलियर है, ठीक है, तो इनकी वजह से जो है डिजा-, टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर देखने को मिलते हैं। या फिर ट्रांसपोर्ट, इंडस्ट्रियल और टेक्नोलॉजिकल जो एक्सीडेंट्स होते हैं ये जो है, ये जो है एक टेक्नोलॉजिकल डिजास्टर हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो लास्ट है वो है इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन। तो यहाँ पर जो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है ये भी एक ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर है, ठीक है, ह्यूमन के एक्टिविटी के कारण देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है इसमें क्या होता है कि जो ह्यूमन बिहेवियर एक्टिविटी होती हैं, ह्यूमन बिहेवियर और ह्यूमन की जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसके कारण इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन देखने को मिलता है, ठीक है। जो इन्वायरमेंट है यानी जो नेचुरल रिसोर्सेस हैं वो डैमेज होते हैं। इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन में जैसे कि जो वाटर है, ठीक है, जो एयर है, वो सारा कुछ डिसरप्ट हो जाता है।
तो इसके अगर एग्जांपल्स की बात करें कि भाई जो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है इसके क्या क्या एग्जांपल हो सकते हैं, जैसे कि लैंड डिग्रेडेशन है। लैंड का मतलब अर्थ से रिलेटेड है, अर्थ का अगर डिग्रेडेशन होता है, भूमि का डिग्रेडेशन होता है, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन, जो जंगल्स हैं उनकी कटाई होती है जिसको बोलते हैं डिफॉरेस्टेशन, ठीक है। और डिसर्टिफिकेशन और wild land fire, wild land fire का मतलब जो फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पर फायर लग जाना, ठीक है। लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी और वाटर एंड एयर पोल्यूशन, ठीक है, क्लाइमेट चेंज। नेक्स्ट यहाँ पर sea level rise and ozone डिप्ली डिप्लीशन। तो ये कुछ इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है जिनके कारण जो है ह्यूमन इंड्यूस्ड डिजास्टर देखने को मिलता है। ओके, तो आई होप आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसके साथ साथ अगर आपको नोट्स चाहिए तो पीडीएफ फॉर्म में तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर हम जितने भी सारे नोट्स हैं वो सारे नोट्स को शेयर करता रहता हूँ। तो आप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you so much for the watching.